नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। अगर आप भारत के किसी भी police ki taiyari करते हैं तो आपको इन 10 प्रश्न के बारे में जरूर पता होना चाहिए और आपको इन 10 प्रश्न में से 5 प्रश्न का सही जवाब हर हालत में करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, भारत-पाकिस्तान कारगिल युद्ध का कोड नाम क्या था? प्रत्येक प्रश्न का जवाब सोचने के लिए आपको 5 सेकंड दिए जाएंगे। ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। आपका समय शुरू होता है अब। भारत-पाकिस्तान कारगिल युद्ध का कोड नाम क्या था? सही जवाब option number B, operation Vijay. तो देखिए, कारगिल युद्ध जो है मई 1999 से 26 जुलाई 1999 ईस्वी तक चला था और 26 जुलाई को कारगिल दिवस या विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है, भारत-पाकिस्तान कारगिल युद्ध के समय दोनों देशों के प्रधानमंत्री कौन थे? तो ध्यान रखिएगा, भारत की ओर से अटल बिहारी वाजपेयी थे और वहीं पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ था और दोनों देशों के बीच कारगिल युद्ध में भारत की जीत हुई थी। क्वेश्चन नंबर 2, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है? सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश। तो ध्यान रखिएगा, भारत की सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश के साथ है और इसकी लंबाई जो है 4096 किलोमीटर है। अच्छा, भारत, आ, बांग्लादेश जो है भारत के कितने राज्यों से लगती है? तो ध्यान रखिएगा 5 राज्य। कौन कौन? असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल है। अच्छा, भारत की दूसरी सीमा किन देश के साथ लगती है? चीन के साथ, लंबाई 3488 किलोमीटर। अच्छा, भारत की तीसरी सीमा किन देश के साथ लगती है? पाकिस्तान के साथ, लंबाई 3323 किलोमीटर। अच्छा, भारत की सबसे कम सीमा किस देश के साथ लगती है? अफगानिस्तान, लंबाई 106 किलोमीटर और वो भी पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर वाला क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सूचना का अधिकार यानी कि RTI अधिनियम किस वर्ष में लागू हुआ? सही जवाब ऑप्शन नंबर बी 2005। तो देखिए, RTI अधिनियम वर्ष 2005 में लागू हुआ। RTI का पूरा नाम होता है राइट टू इंफॉर्मेशन, हिंदी में सूचना का अधिकार। और इस अधिकार के तहत जनता को कुछ अपवादों को छोड़कर, जैसे कि रक्षा, सैनिक, ये सभी छोड़कर उन्हें ये कोई भी सूचना प्राप्त की जा सकती है, ये RTI के तहत। क्वेश्चन नंबर 4, भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? सबको पता है भारत की सबसे लंबी नदी तो है गंगा, लेकिन दूसरी सबसे लंबी नदी कौन है?
सही जवाब ऑप्शन नंबर डी गोदावरी। तो ध्यान रखिएगा, भारत की पहली सबसे लंबी नदी है गंगा और दूसरी है गोदावरी। और गोदावरी नदी कहां से निकलती है? नासिक से। नासिक में कहां? त्र्यंबकेश्वर से। और नासिक महाराष्ट्र में है। और गोदावरी नदी की लंबाई कितनी है? एक हजार चार सौ पैंसठ किलोमीटर। और भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी की कितनी लंबाई है? 2525 किलोमीटर। अच्छा, दक्षिण भारत की गंगा नदी किसे कहा जाता है? कावेरी नदी को। Question number next, Indian Army operation Meghdoot कहां पर किया था? Most important, operation Meghdoot Indian Army कहां पर किया था? सही जवाब ऑप्शन नंबर सी सियाचिन। और सियाचिन है कहां? ये भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर के बीच में है। अच्छा, विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल कौन है? तो यही है सियाचिन ग्लेशियर, जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच में है। और ध्यान रखिएगा, कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है, ये कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट, भारत सरकार द्वारा इंडियन करेंसी में जो ये आर का सिंबल होता है, ये किस वर्ष अपनाया गया था? सही जवाब ऑप्शन नंबर बी 2010। तो ध्यान रखिएगा, भारत सरकार द्वारा इंडियन करेंसी में ये आर जो देख रहे हैं इसे 2010 में अपनाया गया था। अच्छा, भारत में प्राचीनतम सिक्का को क्या कहते थे? आहत, और पंचमार्क सिक्के के नाम से भी जाना जाता था। अच्छा, भारत में सोने का सिक्का सबसे पहले किसने चलाया? यूनानियों ने। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? सही जवाब ऑप्शन नंबर डी 26 नवंबर। ध्यान रखिए रखिएगा 26 नवंबर, ना कि 26 जनवरी। भले ही 26 जनवरी 1950 को भारत में संविधान लागू किया गया था, लेकिन भारत में संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। अच्छा, भारत में प्रथम बार झंडा कब फहराया गया था? 26 जनवरी 1930 को, और इसी वजह से 26 जनवरी 1950 को भारत में संविधान लागू किया गया था। अच्छा, संविधान सभा का गठन किस मिशन के प्रस्ताव पर 9 अगस्त 1946 को किया गया था? कैबिनेट मिशन के तहत। संविधान सभा में कितने सदस्य थे? तीन सौ नवासी सदस्य, और लगभग 10 लाख की आबादी पर एक सदस्य को चुना गया था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्रिकेट विश्व कप 2019 की मेजबानी किसने की? यानी कि क्रिकेट विश्व कप 2019 किन देशों में खेला गया?
सही जवाब ऑप्शन नंबर डी इंग्लैंड एवं वेल्स। तो ध्यान रखिएगा, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 इंग्लैंड एवं वेल्स में खेला गया और विजेता कौन था? इंग्लैंड था। अच्छा, प्रथम विश्व कप जो कि 1975 में इंग्लैंड में हुआ था, इसके विजेता कौन थे? West Indies. अच्छा, क्रिकेट का प्रथम टेस्ट मैच कब खेला गया था? 1877 में। किन दो देशों के बीच? ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच। विजेता कौन था? ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? सही जवाब ऑप्शन नंबर डी बी 25 दिसंबर को। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय सुशासन दिवस 25 दिसंबर को मनाया जाता है और 25 दिसंबर को ही राष्ट्रीय सुशासन दिवस क्यों मनाते हैं? क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन है और इन्हीं के जन्मदिन पर भारत में राष्ट्रीय सुशासन दिवस मनाते हैं। अच्छा, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाते हैं? 24 नवंबर को। और राष्ट्रीय विधि दिवस कब मनाते हैं? 26 दिसंबर को। अच्छा, किसान दिवस किसके जन्मदिन पर मनाते हैं? चौधरी चरण सिंह के। चौधरी चरण सिंह कौन थे? तो ये भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे। और किसान दिवस कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर को। क्वेश्चन नंबर टेन, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष से शुरू किया गया था? सही जवाब ऑप्शन नंबर बी 1942। तो ध्यान रखिएगा, महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन वर्ष 1942 में शुरू किया गया था। तारीख क्या थी? 8 अगस्त 1942। और कहां से शुरू किया था? बॉम्बे से। अच्छा, सबको पता है कि करो या मरो का नारा गांधी जी ने दिया है, लेकिन एक और दूसरा स्लोगन है अंग्रेजों भारत छोड़ो, भारत भारतीयों के लिए है। ये नारा किसने दिया था? तो ये भी गांधी जी ने दिया था। 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब एक प्रश्न आपके लिए है, इस प्रश्न का सही जवाब आपको नीचे कमेंट करके बताना है। प्रश्न है, इसरो का पूरा नाम क्या है? इस प्रश्न का सही जवाब आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके कम से कम एक लोग के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। और वीडियो को शेयर करना ना भूलें और वीडियो के बारे में फीडबैक जरूर दीजिएगा। Thank you friends, thank you so much, bye bye, see you again the next video.